हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका RVedu Tube क्लास में। आइए हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो है square root of 1.96, यानी कि 1.96 का वर्गमूल कैसे निकालेंगे। तो इसको हम बाई लॉन्ग डिवीजन मेथड से करेंगे। इसके लिए हम ऐसा एक टेबल बनाएंगे और यहाँ पे हम राइट करेंगे 96.1। अब क्या करना पड़ता है कि राइट साइड से पेयर बनाना पड़ता है, तो एक पेयर ये बनेगा, एक पेयर ये बनेगा, इसके आगे जीरो बढ़ा देंगे। अब ये वन है, वन के स्क्वायर में आता है, यहाँ पर वन राइट करेंगे, क्वाशिएंट में भी वन राइट करेंगे और वन का स्क्वायर होता है वन। सब्ट्रैक्शन करेंगे, ये कट जाएगा और फिर देखो यहाँ पर ये क्वाशिएंट को ऐड कर लेंगे, इसके बाद हमें मिलेगा टू, यहाँ पर एक स्पेस लेफ्ट रखेंगे। अगला पेयर राइट करने के लिए ये जो डेसिमल है वो यहाँ पे राइट करेंगे और ये 96 यहाँ पे राइट कर देंगे। अब टू में हम कोई नंबर ऐसा राइट करेंगे, उसी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे जिसका मल्टीप्लिकेशन 96 के इक्वल आर लेस देन हो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एन के प्लेस पर फोर रख के देखेंगे। तो जब फोर रख के देखेंगे, फोर फोर जा सिक्सटीन, वन कैरी, फोर टू जा एट वन नाइन। तो यहाँ पर फोर राइट कर लेंगे और यहाँ पर भी फोर राइट कर लेंगे और यहाँ पर 96 राइट कर लेंगे और ये जीरो हो जाएगा। तो जिस स्टेप पे रिमाइंडर जीरो होता है उस स्टेप पे क्वाशिएंट हमारा आंसर होता है। दस square root of 1.96 is equal to 1.4। This is our answer. Answer कितना होगा, 1.96 का square root होगा 1.4। तो उम्मीद करता हूं कि इस video में आपको कुछ सीखने को मिला होगा। video पसंद आया है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।